Hello everyone, welcome back. आज हम देखेंगे applied electronics का Chapter 1, जो कि है Electronic Instruments. इस चैप्टर के कंटेंट्स है cathode ray tube C R T, cathode ray oscilloscope जो कि बोलते हैं C R O, function generator और डिजिटल मल्टीमीटर जिसका शॉर्ट फॉर्म है डी एम एम। अब इन चारों डिवाइसेस में से डिजिटल मल्टीमीटर आपके सिलेबस में से कम हो गया है, तो इसको हम नहीं पढ़ेंगे, सिर्फ ये तीन डिवाइसेस पढ़ेंगे। अब इलेक्ट्रॉनिक्स में जब भी कोई सिग्नल को हमें स्टडी करना होता है या फिर उसको मेजर करना होता है, तो हमें सबसे पहले उसके वेवफॉर्म का जो बिहेवियर है, कैरेक्टरिस्टिक्स है, उसे स्टडी करना होता है। सो, उसके लिए ये सारे डिवाइसेस जो है, ये तीनों चारों ये यूज़ होते हैं। और ये सारे डिवाइसेस किस तरीके से वो सिग्नल्स को डिस्प्ले करते हैं, उसमें प्रोसेस क्या होती है, वो हमें इस चैप्टर में देखना है। सो, सबसे पहले हम सी आर टी देखेंगे। सी आर टी को सबसे अच्छे से पढ़ना पड़ेगा क्योंकि सी आर टी मेन और इम्पोर्टेंट ब्लॉक है। और कैथोड रे ऑसिलोस्कोप जब हम पढ़ेंगे तो कैथोड रे ऑसिलोस्कोप का जो एक पार्ट है, मेन पार्ट, वो है C R T. So C R T जो है वो मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक है, तो अब हम वो चालू करेंगे। अब सी आर टी में चार टाइप्स की असेंबली होती है। सबसे पहली होती है इलेक्ट्रॉन गन असेंबली, दूसरी होती है deflection assembly, fluorescent screen, glass envelope and base of the tube. अब ये क्या होता है हम वो डायग्राम के ज़रिए देखेंगे। कैथोड रे ट्यूब, ये है कैथोड रे ट्यूब की ब्लॉक डायग्राम। ये सारे उसके इंटरनल पार्ट्स है और ये एक ट्यूब स्ट्रक्चर है। सबसे पहले क्वेश्चन क्या होगा कि what is C R T, what is cathode ray tube. So उसका डेफिनेशन क्या है? Special constructed vacuum tube which act as a visual indicator of electrical voltage. उन्होंने क्या बोला है? Special constructed vacuum tube. अब वैक्यूम ट्यूब मतलब क्या होता है? जब डायोड का इन्वेंशन नहीं हुआ था या फिर जब डायोड यूज़ नहीं करते थे, तब यूनिडायरेक्शनल फ्लो के लिए वैक्यूम ट्यूब यूज़ करते थे, तो वही वैक्यूम ट्यूब है यहाँ पे। अब ये सी आर टी में क्या होता है कि जैसे ही इलेक्ट्रॉन बीम स्क्रीन पर ये स्ट्राइक होता है, तब हमें यहाँ पे विजुअल इंडिकेशन मिलता है कि वेवफॉर्म कैसी है, वेवफॉर्म कैसे दिख रही है, उसमें जो पैरामीटर्स है वो कैसे है।
अब हमें कोई भी चीज़ का जब हम विजुअलाइजेशन करते हैं तभी वो हमें अच्छे से याद में रहती है, तो इसीलिए ये सी आर टी बनाया गया था कि जैसे कि यहाँ से जो भी सिग्नल आएगा उसका विजुअलाइजेशन यहाँ पे होगा और हमें उसके सारे पैरामीटर्स की अच्छे से जानकारी मिलेगी। सी आर टी अलग अलग चीज़ों में यूज़ होता है, जैसे कि सी आर ओ, रडार और पुराने जो हमारे टी वी थे उसमें भी, उसमें थोड़ा सा एडवांस टाइप का सी आर टी था। अब सी आर टी के दो टाइप्स होते हैं। पहला होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिकली डिफ्लेक्टेड सी आर टी और दूसरा होता है इलेक्ट्रोस्टैटिकली डिफ्लेक्टेड सी आर टी। अपने सिलेबस में इलेक्ट्रोस्टैटिकली डिफ्लेक्टेड सी आर टी है तो हम वही पढ़ेंगे। सबसे पहले अब जो हमने असेंबली देखी थी, चार पार्ट्स देखे थे सी आर टी के, तो सबसे पहले था इलेक्ट्रॉन गन असेंबली जो कि ये पार्ट है, फिर डिफ्लेक्शन असेंबली जो कि ये पार्ट है, फ्लोरो फ्लोरोसेंट स्क्रीन असेंबली और ग्लास इन्वेलप। सबसे पहला ये part pins for external connection, यानी कि जो भी सिग्नल है, जो भी वोल्टेज है वो हम यहाँ से अप्लाई करेंगे। ये बेस है, ये पिन्स है, यहाँ से हम कनेक्शन देंगे, वोल्टेज अप्लाई करेंगे। अब ये पार्ट आता है electron gun assembly. Electron gun assembly is consist of filament, cathode, control grid which is very important and three types of anodes, जो कि फर्स्ट है प्री एक्सेलरेटिंग एनोड, फिर फोकस एनोड, एक्सेलरेटिंग एनोड। अब यहाँ पे तीन टाइप के एनोड्स क्यों है वो हम आगे देखेंगे। सबसे पहले अब बेस और पिंस से यहाँ से वोल्टेज अंदर आएगा। अब यहाँ पे ये कैथोड है यानी कि निगेटिव चार्ज है और ये है कंट्रोल ग्रिड। तो यहाँ पे जो सिग्नल आएगा उसको ये जो यहाँ पे फिलामेंट है उसको वो हीटअप करेगा। अब जितना ज़्यादा सिग्नल होगा, जितना हाई सिग्नल होगा, उतनी ही ज़्यादा हीट होगी, सो ये उतना ज़्यादा हीटअप होगा और यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स इमिट करेगा। अब इलेक्ट्रॉन्स यानी फिर यानी कि आयंस जब इमिट करेगा तब जितना ज़्यादा वोल्टेज उतने ज़्यादा आयंस होंगे। और अब सारे इलेक्ट्रॉन्स का चार्ज सेम है तो वो एक दूसरे से दूर भागने की कोशिश करेंगे क्योंकि same charges always repel each other. So अब कुछ जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो ये ग्रिड से बाहर आने की कोशिश करेंगे और यहाँ पे ये इस जो ग्रिड है इसमें एक छोटा सा होल होता है, उसमें से वो बाहर आने की कोशिश करते हैं। और ये जो सिलेंडर है वो निकेल सिलेंडर है और हमें हमने उसे निगेटिव ग्रिड यानी कि निगेटिव चार्ज से सप्लाई दिया है। यहाँ पे एक्सेलरेटिंग प्लेट्स आती है यानी कि पहली होती है प्री एक्सेलरेटिंग एनोड। अब एनोड मतलब यहाँ पे होता है पॉजिटिव चार्ज। अब ये तीन प्लेट्स, तीन एनोड क्यों दिए हैं वो हम वन बाय वन देखेंगे। सबसे पहला होता है प्री एक्सेलरेटिंग एनोड। अब ये बोला है प्री एक्सेलरेशन मतलब उसको वो गति देता है, उसको वो फास्ट भागने के लिए ताकत देता है। तो जब भी यहाँ से इलेक्ट्रॉन बाहर आएंगे, इमिट होंगे, तो ये प्री एक्सेलरेटिंग एनोड जो है वो उसको आगे एक्सेलरेट करने में मदद करेगा। और यहाँ पे एनोड से और इलेक्ट्रॉन का निगेटिव चार्ज, एनोड्स का पॉजिटिव चार्ज, तो वो उसकी तरफ अट्रैक्ट होंगे और यहाँ से वो फास्ट जाएंगे। दूसरा होता है फोकस एनोड। फोकस एनोड इसीलिए यूज करते हैं कि अब यहाँ से जब ये इलेक्ट्रॉन्स बाहर आएंगे तो वो पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्ट होंगे, इधर उधर जाएंगे। बट जब फोकस एनोड होगा यहाँ पे तो वो उसको फोकस करता है और आगे एक लाइन में ढकेलता है। अब यहाँ पे देखो, जो प्री एक्सेलरेटिंग एनोड और एक्सेलरेटिंग एनोड है उसको ten K V, two K V to ten K V voltage देते हैं। बट जो फोकस एनोड है उसको फोर हंड्रेड वोल्ट दिया है, यानी कि जो प्री एक्सेलरेटिंग और एक्सेलरेटिंग एनोड है उसका वोल्टेज बहुत ही ज़्यादा होता है क्योंकि वो एक्सेलरेशन पर्पज़ के लिए यूज़ करे जाते हैं। बट जो फोकस एनोड है उसका वोल्टेज कम होता है, यानी कि यहाँ पे जब इलेक्ट्रॉन्स इस पोर्शन में आते हैं तब उसकी स्पीड थोड़ी कम हो जाती है और वो उसको अच्छे से फोकसिंग पर्पज़ के लिए, फोकस करने के लिए हेल्प हो जाती है। तो इस तरह से ये दोनों एनोड वर्क करते हैं। अब एक्सेलरेटिंग एनोड क्या करता है, जब ये इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे फोकस हो जाते हैं तो उसको फिर से एक्सेलरेट करता है, फिर से उसको गति देता है और वो यहाँ से आगे एक लाइन में निकल जाते हैं। अब जो सेकेंड असेंबली होती है बीम डिफ्लेक्शन असेंबली या फिर डिफ्लेक्टिंग प्लेट्स असेंबली। सो यहाँ पे टू टाइप्स की प्लेट्स होती है, एक होती है वर्टिकल प्लेट्स और दूसरी होती है हॉरिजॉन्टल। अब ये जो वर्टिकल प्लेट्स है वो इस तरह से यहाँ पे लगाई हुई होंगी। जब भी यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स इमिट हो जाएंगे तो इस प्लेट्स में से, में से जाते हैं। अब इलेक्ट्रॉन्स का चार्ज है निगेटिव, तो ये जो वर्टिकल प्लेट्स है उसको यहाँ से पॉजिटिव चार्ज दिया जाता है। अब ये प्लेट्स है तो उनको इस साइड से पॉजिटिव चार्ज दिया जाता है। अब ये है निगेटिव, ये है पॉजिटिव, तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स है वो ये साइड को मूव होंगे पॉजिटिव की तरफ। अब जब इलेक्ट्रॉन इधर से इधर आएगा तो वो पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्ट होगा।
सीधा तो नहीं जाएगा पर ये यहाँ पे पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्ट होगा, तो इसीलिए इसे वी वाई, क्योंकि ये वाई डायरेक्शन के तरफ अट्रैक्ट होता है इसीलिए इसे वाई डिफ्लेक्टिंग प्लेट कहते हैं और वर्टिकल डिफ्लेक्शन प्लेट्स भी कहते हैं। जब इलेक्ट्रॉन आता है तो इस प्लेट के तरफ मूव होता है, अट्रैक्ट होता है। वैसे ही अब वहाँ से वो सीधा सीधा आगे जाएगा और यहाँ पे है horizontal deflection plates. Horizontal deflection plates में क्या होता है, वो इस तरह से खड़ी लगाई गई होती है, तो उसमें जब भी यहाँ से इलेक्ट्रॉन इधर आता है तो इसे भी पॉजिटिव चार्ज दिया होता है, तो वो इस तरह से मूव करेंगी। यहाँ पे ऊपर नीचे मूव करती है, यहाँ पे इस तरह से मूव करती है। तो ये दोनों प्लेट्स का काम क्या होता है कि जो भी हमने वोल्टेज अप्लाई किया है उस हिसाब से वो जो इलेक्ट्रॉन्स है वो यहाँ पे दिखाने का काम करती है। उसकी जो स्केल है वो डिटरमाइन होती है। जो हमारा टू डायमेंशनल ग्राफ होता है, हम एक वाई एक्सिस दिखाते हैं, एक्स एक्सिस दिखाते हैं, तो उस पर कौन सा पॉइंट कहाँ रखना है उसका जो वर्क है वो इस दोनों डिफ्लेक्शन प्लेट्स से होता है। और इस तरह से इन दोनों डिफ्लेक्शन प्लेट्स में से इलेक्ट्रॉन भी यहाँ पे आगे जाती है और यहाँ पे स्ट्राइक हो जाती है। ये है फॉस्फर स्क्रीन। एक ध्यान रखना है, ये फॉस्फोरस स्क्रीन नहीं है, ये सिर्फ फॉस्फर स्क्रीन है। सो, ये फिल इन the blanks में पूछा जाता है तो वहाँ पे फॉस्फोरस नहीं लिखना है, फॉस्फर स्क्रीन लिखना है। अब यहाँ पे जब ये बीम आती है, यहाँ पे स्ट्राइक होती है, तो हमें यहाँ पे इमेज यानी कि वेवफॉर्म दिखती है, उसका विजुअलाइजेशन होता है। तो यहाँ पे यहाँ से लाइट का इमिशन होता है, यहाँ पे एक मिडल में दिखती है हमेशा इमेज, हमें वो मूव करने आती है, वो सी आर ओ में देखेंगे हम, बट सी आर टी में तो जब भी यहाँ से बीम हम पास करते हैं, यहाँ पे वोल्टेज देते हैं, तो यहाँ पे वो मिडल में हमें इमेज दिखेंगी ये पूरे स्क्रीन पे। जितना ही हाई वोल्टेज देंगे उतनी इमेज शार्प होंगी, लो वोल्टेज में थोड़ी कम होंगी और अच्छे से हमें सारे पैरामीटर्स यहाँ पे विजुअलाइज होंगे इस डिफ्लेक्शन प्लेट्स और ये इलेक्ट्रॉन गन असेंबली के मदद से। इस तरह से कैथोड रे ट्यूब वर्क करता है। कैथोड रे ट्यूब में हमें ये सारे जो चार इसके असेंबली के पार्ट है वो ध्यान रखने हैं। ये इसकी सिंपल ब्लॉक डायग्राम है, ये भी पढ़ लो और इसकी नेमिंग भी हमें अच्छे से करनी है। अगर आपको इसमें कुछ डाउट्स या क्वेरीज हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। Thank you.